पाकिस्तान में ऐसे-ऐसे कारनामे होते हैं कि दुनिया हैरान रह जाती है। अब पाकिस्तान में एक और चौंकाने वाला कारनामा सामने आया है। यहां फर्जी पायलटों को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। पाकिस्तान के उड्डयन मंत्रालय के मुताबिक देश में 40% पायलट्स के पास फर्जी लाइसेंस है। पाकिस्तान के विमानन मंत्री गुलाम सरवर खान ने कहा है कि पाकिस्तान में हर 3 में से एक pilot फर्जी है। साथ ही पाकिस्तान के विमानन मंत्री ने पायलटों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की सिफारिश की है।
28 ऐसे पायलट्स हैं जिनकी तमाम इंक्वायरीज मुकम्मल हो चुकी हैं। शोकास उन्हें दे दिया गया था, फिर उनकी चार्जशीट भी हो गई, उनकी पर्सनल हियरिंग भी हो गई। उन 28 में से 9 पायलट्स ने कन्फेस भी कर लिया। अब उनके लाइसेंसेस की कैंसलेशन इशूइंग अथॉरिटी तो सिविल एविएशन अथॉरिटी है, लेकिन टर्मिनेशन गवर्नमेंट ऑफ pakistan ने करनी है, फेडरल गवर्नमेंट ने करनी है।
साथ ही उड्डयन मंत्रालय ने 262 पायलटों के लाइसेंस तुरंत रद्द करने की सरकार से सिफारिश की है।
148 की लिस्ट PIA को भिजवा दी गई कि इन पायलट्स को फर्दर फ्लाइंग की इजाज़त नहीं है और ना इजाज़त दी जाए। इसके बाद हमने सरीन एयर को भी, जो 10 पायलट्स हैं, सरीन एयर को भी हमने लिस्ट और लेटर जारी कर दी है कि ये 10 पायलट्स के क्रेडेंशियल्स मशकूक हैं, लाइसेंसेस मशकूक हैं। और सिर्फ ये नहीं किया, साथ ही साथ जो हमारे लोग इन्वॉल्व थे, सिविल एविएशन अथॉरिटी के लोग, लाइसेंसिंग अथॉरिटी के लोग, 5 लोगों के सस्पेंशन लेटर मेरे हाथ में है, मेरे सामने है।
बता दें कि हाल ही में कराची में हुए विमान हादसे के बाद पायलटों के लाइसेंसों की जांच की गई थी, जिसके बाद इस फर्जीवाड़े का खुलासा हुआ। पाकिस्तान में 850 से ज्यादा pilot हैं, लेकिन इसमें से ज्यादातर pilot फर्जीवाड़े के जरिए विमान उड़ाने के लाइसेंस लिए हैं। अब देखना होगा कि पाकिस्तान की सरकार इन पायलटों के खिलाफ क्या कार्रवाई करती है, जो कि यात्रियों की जान से खिलवाड़ करते आए हैं।